Hello Everyone, स्वागत है आप सबका इस वीडियो में। This is Kaif sir. आज के इस वीडियो में हम maths 1 का बहुत ही important चैप्टर है, chapter number 4 pair of straight line, उसका बहुत ही इंपॉर्टेंट सम देखने वाले हैं। ये जो पर्टिकुलर सम है ये बेसिकली 3 मार्क के लिए मार्च 2017 और 2018 में पूछा जा चुका है ऑलरेडी। तो देखते हैं ऐसे प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करना चाहिए, कैसे हम लोगों को बेसिकली ऐसे प्रॉब्लम्स में प्रोसीड करना चाहिए। ओके, तो question क्या है, find the joint equation of pair of lines passing through the word origin. Okay, तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि ये जो लाइंस हैं जिसका हमें इक्वेशन पता करना है, pair of, pair of lines, okay, equation पता करना है, उस, वो क्या हो रहा है, ओरिजिन से पास हो रहे हैं, and which are perpendicular, okay, which are perpendicular to the lines represented by this line. Okay, तो five x square plus two x, two x y minus three y square equal to zero. Okay, तो इस लाइन के बेसिकली क्या है, परपेंडिकुलर है इस लाइन का, ये जो लाइन्स है, ओके, ठीक है, इसमें भी दो लाइन्स है, जो कि, जो कि चूंकि ये हमारा क्या है, जॉइंट इक्वेशन ऑफ लाइन है, तो इसमें भी दो लाइन्स है और इसमें भी दो लाइन्स है। ओके, ये जो इन दो लाइन्स है, ओके, मतलब हमारे जो दो लाइन्स है, ओके, जिसका हमें लाइन्स पता करना है, ओके, जिसका हमें इक्वेशन पता करना है, वो लाइन क्या है, इसके परपेंडिकुलर है, इस लाइन के परपेंडिकुलर है। ओके, तो इसमें हमें क्या करना है, जो लाइन हमें पूछा है उसका पेयर ऑफ लाइन्स पता करना है, pair of equation of line पता करना है। तो देखते हैं कैसे करेंगे ऐसे प्रॉब्लम है। ओके, इसमें देखो कभी भी हम लोग ऐसा प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए जो गिवन है, okay, given joint equation of line है उसको लेने का, राइट। तो गिवन में हमारा क्या है, गिवन में अगर आप देखोगे यहाँ पे, तो given equation of line is what, यहाँ पे five x square plus two x y minus three y square. Okay, तो यहाँ पे मैं सोल्यूशन लिखता हूँ। ओके, ठीक है, मैं यहाँ पे लिखता हूँ गिवन, गिवन यहाँ पे joint equation of line, joint equation of line क्या है हमारा, joint equation of line is what, हमारा क्या दिया हुआ है, five x square, five x square plus two x y, x y minus three y square equal to what, zero. Okay, मैं लेट ले रहा हूँ, let m one and m two, okay, let m one and m two be the slope, be the what, be the slopes of line, okay, slope of, of that, of, of the above, okay, of the what, of the above, okay, joint equation of line, okay, joint, okay, equation of line, okay, of line, ठीक है। तो ये क्या है, m1 m2 क्या है, इस लाइन में जो भी हमारे लाइन्स है उनके slopes m1 m2। Okay, normally आपको पता रहेगा जब भी जॉइंट इक्वेशन ऑफ लाइन रहता है, इस लाइन को हम लोग नॉर्मल जो जनरल फॉर्म होता है जॉइंट इक्वेशन ऑफ लाइन उससे कंपेयर कर सकते हैं। कैसे कंपेयर करेंगे, देखो ए, यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, a x square plus what two h x y, two h x y plus what क्या हो जाएगा यहाँ पे बी वाई स्क्वायर, क्या हो जाएगा, b square y square will be equal to what zero, will be equal to what zero. Okay, ठीक है। अभी देखो ये हमें इससे कंपेयर किया, इससे कंपेयर करने से क्या फ़ायदा होगा कि हमें ए का वैल्यू, टू एच का वैल्यू और बी, और यहाँ पे, यहाँ पे बी का वैल्यू हमें मिल जाएगा और हम लोग इससे कंपेयर करते हैं। कंपेयर करेंगे देखेंगे तो हमारा जो एक्स स्क्वायर का जो कोफिशिएंट है और यहाँ पे एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट है उससे कंपेयर कर लेंगे तो यहाँ पे ए का वैल्यू क्या हो जाएगा, by comparison. Okay okay, तो ए का वैल्यू यहाँ पे हमारा मिलेगा, a value will be equal to what five. Okay, a value five हो जाएगा। टू एच का value will be equal to what two, because यहाँ पे हमारा एक्स वाई का कोफिशिएंट क्या है, टू है। ओके, तो यहाँ पे टू एच का जो वैल्यू होगा वो टू होगा, हेंस हेंस हमारा h value will be equal to one. Okay, ठीक है, ऐसे ही हमारा क्या हो जाएगा, यहाँ पे हमारा b का वैल्यू मिलेगा। B का वैल्यू यहाँ पे b का वैल्यू कैसे मिलेगा, यहाँ पे y का कोफिशिएंट, ओके, वाई स्क्वायर का कोफिशिएंट से कंपेयर करेंगे तो यहाँ पे b का वाई स्क्वायर कोफिशिएंट b है और यहाँ पे y square coefficient minus three है, तो यहाँ पे b का वैल्यू क्या हो जाएगा हमारा माइनस थ्री। ओके, ठीक है, जब भी हम a ए बी और टू एच ऐसा एच का वैल्यू कैलकुलेट हो जाता है, उसके बाद हम लोग क्या कर सकते हैं, हम जो जो स्लोप्स होते हैं, दो लाइन के जो स्लोप्स होते हैं उनका सम और प्रोडक्ट हम लोग कैलकुलेट कर सकते हैं। स्लोप का फॉर्मूला क्या होता है, m one plus m two will be equal to minus two h upon में b, minus two h upon में बी। इसका जो डेरिवेशन है ऑलरेडी मैंने सिखा दिया है पिछले वीडियो में, तो वहाँ से आप रेफर कर सकते हो। और यहाँ पे हमारा m one into m two यानी कि दो स्लोप्स का जो प्रोडक्ट होता है that will be equal to what, a upon में b, that will be equal to what, a upon में बी। ओके, तो यहाँ पे जो वैल्यू पता है हम यहाँ पे सब्स्टिट्यूट कर देते हैं और हमें m one plus m two और m one into m two का वैल्यू मिल जाएगा। M one plus m two के m one plus m two will be equal to what, यहाँ पे minus two h, minus two h यहाँ पे देखोगे टू एच का वैल्यू क्या दिया हुआ है, टू दिया हुआ है। ओके, टू एच का वैल्यू टू दिया हुआ है, तो मैं यहाँ पे माइनस लिखा फिर टू लिखा, divide by what b, b का वैल्यू क्या दिया हुआ है, बी का वैल्यू दिया हुआ है माइनस थ्री, बी का वैल्यू क्या दिया हुआ है यहाँ पे माइनस थ्री दिया हुआ है। ओके, ठीक है, तो इसको फर्दर सिंप्लीफाई करेंगे, यहाँ पे माइनस से माइनस कैंसिल। ओके, तो यहाँ पे टू बाई थ्री हो जाएगा। ये किसका वैल्यू मिला मुझे, m one plus what m two का वैल्यू मिला, m one plus m two का वैल्यू मिला। ओके, ठीक है, तो ये मुझे एम वन का प्लस एम टू का मिला। अभी मुझे m one into m two का वैल्यू पता करना है, वो कैसे होगा, m one into m two will be equal to what, m one into m two will be equal to a upon में बी। यहाँ पे ए अपॉन में बी, ओके, ए का वैल्यू गिवन क्या है, फाइव है, और b value is what minus three. Okay, तो मैं इसको फर्दर क्या लिख सकता हूँ, one m one into m two will be equal to what minus five by three, minus what five by three. ये दो वैल्यू मिले, इसका हम लोग आगे जाके यूज़ करने वाले हैं। क्या यूज़ करेंगे, इसका यूज़ करेंगे हम लोग जॉइंट इक्वेशन फाइंड करने के लिए, जिसका हमें जॉइंट इक्वेशन पूछा है क्वेश्चन में। ओके, कैसे यूज़ होगा मैं आपको बताता हूँ, राइट। ओके, यहाँ पे फर्स्ट स्टेप, अब ऐसा कोई भी प्रॉब्लम आता है, ओके, तो आपको सबसे पहले m one plus m two और m one into m two calculate करना है with the given joint equation of line. Okay, हमसे क्या पूछा है, हमें एक ऐसे लाइन, ओके, ऐसे लाइंस का जॉइंट इक्वेशन पूछा है जो कि क्या है, ओरिजिन से पास हो रहे हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, यहाँ पे देखोगे तो ओरिजिन से पास हो रहे हैं, ओके, ओरिजिन से पास हो रहे हैं and they are what perpendicular, they are perpendicular. तो जब भी देखो ऐसा कोई कंडीशन होता है जिसमें ओरिजिन से पास हो रहे हैं और परपेंडिकुलर है, परपेंडिकुलर का मतलब क्या है कि ये जो लाइन्स है, ओके, ये जो लाइन्स है, ओके, ये क्या है, ये जो गिवन इक्वेशन ऑफ लाइन है उसके हमारे स्लोप्स है। जैसे एम वन क्या है, slope of first line of the given equation जो दिया हुआ है, गिवन जो जॉइंट इक्वेशन दिया है, और एम टू क्या है, ये सेकंड लाइन का क्या है, बेसिकली स्लोप दिया हुआ है। तो ऐसे ही जो हमें फाइंड करना है, जो हमें क्या करना है, जिस लाइन का जॉइंट इक्वेशन फाइंड करना है वो दो लाइन से मिलकर बना रहेगा, राइट। तो उसमें क्या हो जाएगा, उसका अगर हमें पता करना है स्लोप तो क्या होगा, वो वो हमें, हमें कंडीशन क्या दिया वो परपेंडिकुलर है। तो परपेंडिकुलर का मतलब क्या है कि उसका जो स्लोप होगा इस लाइन का क्या होगा, उसका हम लोग बोल सकते हैं रेसिप्रोकल लेने का और माइनस एम माइनस करने का। फॉर एग्जांपल लेट्स से यहाँ पे आपको मैं लिखूंगा तो अच्छी तरह समझ आएगा, राइट। तो दी ओके लेट हम लोग क्या ले रहे हैं, दी यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ द स्लोप ऑफ, यहाँ पे लिख रहा हूँ, यहाँ पे लिख रहा हूँ the slope of, slope of required, okay, required मतलब जो लाइन का जो लाइन का स्लोप हमें चाहिए, right. The slopes of required, required equation of, equation of okay pair of lines, pair of lines, lines क्या होगा, क्या होगा वो, क्योंकि ये लाइंस क्या है परपेंडिकुलर, since, since required lines are क्या है, required, required lines are what, lines are what perpendicular, क्या है परपेंडिकुलर है, ओके परपेंडिकुलर है to the what given line, okay given line कौन से है हमारा, जो मैंने अभी इसका कैलकुलेट किया, okay given, given line, okay जिसका स्लोप क्या है, which has, which has slope of what, which has slope of m1 and what m2, okay. तो m1 m2 किसका स्लोप है, जो गिवन लाइन का है। तो हमें जिस लाइन का स्लोप चाहिए वो क्या है, परपेंडिकुलर है। तो जो हमारा फर्स्ट लाइन हो जाएगा उसमें देखो ये क्या है, रिक्वायर्ड इक्वेशन का जो फर्स्ट लाइन हो जाएगा, फर्स्ट लाइन का जो स्लोप होगा, ओके यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ slope of, slope of first line, okay slope of first line क्या हो जाएगा, माइनस ऑफ व्हाट, यहाँ पे m1 लिखने का, माइनस ऑफ व्हाट m1। क्यों? क्योंकि पहली बात तो रेसिप्रोकल लो और माइनस करो। इसका मतलब हम लोग क्या कर रहे हैं, ये जो लाइन है जिसका लाइन का हमें स्लोप पता करना है वो लाइन क्या है, परपेंडिकुलर है to the what given line. और ऐसे हम लोग कभी भी ऐसा परपेंडिकुलर कंडीशन होता है तो ऐसे हम लोग पता करते हैं। ये हो गया फर्स्ट लाइन का, ओके फर्स्ट रिक्वायर्ड लाइन का स्लोप मिला। ऐसे क्या हो जाएगा सेकेंड का, ओके तो स्लोप ऑफ व्हाट और स्लोप ऑफ व्हाट सेकेंड, यहाँ पे सेकेंड लाइन क्या हो जाएगा, अगेन माइनस किया और वन अपॉन में एम टू कर दिया, राइट, वन अपॉन में एम टू कर दिया, ठीक है।
अब देखो हमें स्लोप पता चलेगा किसका, जिसका हमें क्या करना है, कंबाइंड इक्वेशन ऑफ लाइन पता करना है। उन दोनों लाइन का स्लोप मिल गया, ओके, स्लोप मिल गया है तो हम लोग क्या कर सकते हैं, हम लोग उन लाइन का सेपरेट इक्वेशन पता कर सकते हैं। सेपरेट इक्वेशन कैसे करेंगे, ओके, हेंस यहाँ पे सेपरेट, यहाँ पे लिखता हूँ separate equation, okay, equation of line, okay, separate equation of line when, यहाँ पे कंडीशन क्या हुआ है, when lines are, okay, when lines are what, lines, okay, are passing, okay, are passing, are passing through what, through origin, okay, through origin, okay. तो इसका मतलब क्या है कि जो लाइंस है वो क्या हो रहे हैं, ओरिजिन से पास हो रहे हैं। फॉर एग्जांपल ऐसा समझो कि ये मेरा कोऑर्डिनेट सिस्टम है, okay, this is y axis, this is x axis, okay. जो लाइन है, ओके, जो लाइन का हमें क्या करना है, लेट्स से इक्वेशन पता करना है, ओके, वो लाइन सबसे पहले तो क्या है, ओरिजिन से पास हो रहे हैं, ओके, लेट्स से वो क्या हो रहा है, ओरिजिन से यहाँ पास हो रहे हैं। ये जो लाइन है जिसका करना है उसका स्लोप क्या है, वन अपॉन में एम वन है, ओके। लेट्स से ये जो दूसरा लाइन है उसका क्या है, हम लोग ले रहे हैं, लेट्स से इसका जो स्लोप है, इस लाइन का जो स्लोप है माइनस वन अपॉन में एम टू है, ओके, ऐसा है। दोनों कहाँ से पास हो रहे हैं, ओरिजिन से। कभी भी ओरिजिन से पास होते हैं तो हमारा जो इक्वेशन ऑफ लाइन होगा वो एम एक्स हो जाएगा, वाई इक्वल टू क्या हो जाता है, m x, y equal to क्या हो जाएगा बच्चों, एम एक्स हो जाएगा। प्लस ही नहीं है बिकॉज यहाँ पे क्या हो रहा है, ये लाइन्स ओरिजिन से पास हो रहे हैं, कोई भी यहाँ पे वाई इंटरसेप्ट नहीं है, ओके, वाई एक्सिस पे कहीं पे भी वो इंटरसेक्ट नहीं कर रहा है, इसलिए हम लोग यहाँ पे y equal to m x का लिखेंगे, राइट। तो फर्स्ट लाइन के लिए क्या हो जाएगा, यहाँ पे देखो बच्चों, तो फर्स्ट लाइन के लिए हमारा इक्वेशन क्या हो जाएगा, यहाँ पे y equal to first line का जो स्लोप है वो क्या दिया हुआ है, फर्स्ट लाइन का स्लोप देखोगे यहाँ पे तो फर्स्ट लाइन का स्लोप है minus one, minus one upon में m one, minus one upon में m one is line of first line slope, okay, तो माइनस वन अपॉन में एम वन हो जाएगा, राइट। उसके बाद जो हमारा सेकेंड लाइन है उसका क्या हो जाएगा, माइनस वन अपॉन में m two, okay, m two into what x, okay, ऐसे ही रहेगा ना, बिकॉज, बिकॉज यहाँ पे जो स्लोप्स है, ओके, यहाँ पे हमारा एक्स रहेगा, तो बिकॉज यहाँ पे जो स्लोप्स है वो क्या है, रेसिप्रोकल में लिए हुआ माइनस लिए, बिकॉज जो रिक्वायर्ड लाइन्स है उनके स्लोप क्या है, वो क्या है, परपेंडिकुलर है, तो they what given line, okay, ठीक है। तो ऐसा है। अभी इसको थोड़ा फर्दर हम लोग क्या कर सकते हैं, सिंप्लीफाई कर सकते हैं, यस कर सकते हैं। यहाँ पे देखो बच्चों, तो मैं इसको मल्टीप्लाई कर दे रहा हूँ, राइट, एम वन को वाई के साथ मल्टीप्लाई होगा तो एम वन इंटू वाई लिख सकता हूँ, which will be equal to minus x, okay. इसको फर्दर यहाँ पे m one y plus x, m one y plus x equal to what zero ले लिया, ये हमारा फर्स्ट इक्वेशन हो जाएगा of line, okay, first equation of, of line, okay, ठीक है, फर्स्ट इक्वेशन ऑफ लाइन हो जाएगा, ठीक है। अब इसको इधर भी सिंप्लीफाई करेंगे तो ये मल्टीप्लाई होगा, कैसा हो जाएगा, m two into what y will be equal to minus of x, यहाँ पे m two into y, okay, m two into y, यहाँ पे माइनस इधर आएगा प्लस हो जाएगा, तो यहाँ पे plus x will be equal to what zero will be equal to what zero again This will be what, हम लोग इसको क्या लिख सकते हैं, इसको इक्वेशन टू लिखते हैं। अभी हमें क्या करना है, कंबाइन इक्वेशन पता करना है, यानी कि pair of straight line पता करना है ये दोनों लाइंस का। ओके, तो कैसे करेंगे, अगेन दो इक्वेशन मिल गए हैं तो क्या करो, दोनों को मल्टीप्लाई, तभी ना हमें कंबाइन इक्वेशन ऑफ लाइन मिलेगा। तो हेंस हम क्या बोल सकते हैं, कंबाइंड। ओके, यहाँ पे लिख रहा हूँ combined, okay, combined equation of equation of the lines, okay, of the lines will be what, will be nothing but what, m1 m1 into y plus what x, m1 into y plus x, okay, into में क्या हो जाएगा m2 into m2 into y plus में यहाँ पे यहाँ पे x हो जाएगा, m2 into y plus यहाँ में वो हो जाएगा, राइट। ओके, यहाँ पे will be equal to zero, will be equal to what zero, ठीक है। यहाँ पे देखोगे बच्चों तो आगे हम लोग थोड़ा इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं। यहाँ पे आगे हम लोग सिंप्लीफाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे आगे अगर हम लोग सिंप्लीफाई करते हैं, यहाँ पे मैं देखो एम वन को ये ए प्लस बी और सी प्लस डी के जैसा है ना, तो हमारा पहले ए मल्टीप्लाई होगा सी प्लस डी के साथ और बी मल्टीप्लाई होगा सी प्लस डी के साथ, ऐसा फॉर्मूला होगा। तो पहले एम वन इसके साथ मल्टीप्लाई होगा तो क्या हो जाएगा यहाँ पे M one M one into what M two into और देखो वाई वाई के साथ मल्टीप्लाई होगा तो वाई स्क्वायर हो जाएगा, प्लस आएगा बीच में। ओके, फिर क्या होगा M one into y, M one into y y x के साथ मल्टीप्लाई होगा तो ऐसा लिख सकते हैं M one into M one into x y लिखा जा सकता है, राइट। प्लस लिखेंगे बिकॉज अब इसके साथ करना है तो एक्स, एक्स इंटू व्हाट इसके साथ मल्टीप्लाई होगा एम टू इंटू वाई के साथ, तो हमारा क्या हो जाएगा एक्स वाई। ओके, यहाँ पे मैं पहले एम लिखता हूँ, राइट। ओके, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ प्लस लिखा और यहाँ पे देखो x M two into y. Okay, so इसमें मैं पहले एम टू लिख दिया, फिर यहाँ पे एक्स वाई लिखा। ओके, प्लस वापस से ये एक्स इसके साथ मल्टीप्लाई होगा तो क्या हो जाएगा, देखो एक्स एक्स क्या हो जाएगा x square will be equal to what x square only. Okay, and यहाँ पे हमारा जीरो आ जाएगा। इसको फर्दर हम लोग थोड़ा सिंप्लीफाई करते हैं, ठीक है। ओके, सो यहाँ पे हमारा देखो x को ऑलवेज पहले लिखने का, राइट। ओके, तो एक्स स्क्वायर यहाँ पे हो जाएगा। फिर इन दोनों में देखो बच्चों तो यहाँ पे एक्स वाई है, यहाँ पे भी एक्स वाई। ओके, तो मैं एक्स वाई कॉमन ले सकता हूँ, तो अंदर क्या बचेगा हमारा M one plus what M two, M one plus what M two. Okay, उसके बाद हमारा यहाँ पे एक्स वाई प्लस क्या हो जाएगा, प्लस यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा, प्लस में M one into M two, M one into what M two will be equal to what will be M one into M two. उसके बाद हमें क्या लिखना रहेगा, ये वाई भी लिखना रहेगा, वाई स्क्वायर। ओके, तो यहाँ पे हो जाएगा y square, y square will be equal to zero, will be equal to zero. अभी देखो बच्चों ये बहुत इंपॉर्टेंट, यहाँ पे जो आया है ना, ये समझ लो कि ये आपका डेरिवेशन है एक। ओके, ये जो मैं अभी मैं नेक्स्ट सम जो बताऊंगा ना आपको, उसमें यहाँ तक करना रहेगा। ओके, ये एग्जाम में पूछा भी गया है। ओके, ये पूछा भी गया है इतना इतना सम सॉल्व करने के लिए, इतना करने के लिए। ओके, तो ये क्या है, जैसे कि मैं अभी बता दे रहा हूँ आपको, देखो ये जो question है, ओके, इसमें क्या दिया हुआ है, हमें एक जनरल फॉर्म में दिया गया है। हमारा जो लाइन है वो basically perpendicular to this line. Okay, तो ऐसे प्रॉब्लम में हमें क्या करना रहेगा, जब भी ऐसा पूछा जाए तो आपको यहाँ तक करना है। ओके, यहाँ तक।
ये अभी तक मैंने जहाँ किया ना यहाँ तक करना रहेगा। ओके, तो इसमें हमें क्या मिल जाएगा, एक जनरल फार्मूला, एक समझ लो जनरल थ्योरम हमें मिल गया, जिसके थ्रू हम M one plus M two अगर पता है, M one into M two पता है, तो हम लोग उस लाइन का बेसिकली जॉइंट इक्वेशन लाइन पता कर सकते हैं, कंबाइंड इक्वेशन ऑफ लाइन पता कर सकते हैं अगर मुझे स्लोप पता है। ओके, ठीक है, यहाँ पे देखोगे हमें गिवन लाइन दिया हुआ है, यहाँ पे जनरल फॉर्म नहीं दिया हुआ है, जो लाइन परपेंडिकुलर है ओके उसका जनरल फॉर्म नहीं दिया हुआ है, यहाँ पे वैल्यूज दिए गए हैं और हमने वैल्यूज कैलकुलेट किए। क्या वैल्यूज कैलकुलेट किए, ए इक्वल टू मैंने यहाँ पे बेसिकली ए और एच, ए टू एच और बी कैलकुलेट किया, इसके अकॉर्डिंग हमने M one plus M two और यहाँ पे M one into M two हमने यहाँ पे कैलकुलेट किया, M one into M two calculate किया है, ठीक है। ओके, सो यहाँ पे कैसा हो जाएगा, यहाँ पे अगर देखोगे M one plus M two का वैल्यू क्या दिया हुआ है, two by two by three, okay, two by three और M one into M two का वैल्यू है minus five by three, okay, minus five by three दिया है। ओके, तो यहाँ पे हम लोग कर सकते हैं M one plus M two is two by three. Okay, तो हमारा यहाँ पे कैसा हो जाएगा, ओके, यहाँ पे देखो बच्चों, तो यहाँ पे हमारा x square okay plus what, यहाँ पे क्या है टू बाई थ्री है ना, ओके टू बाई थ्री, ओके, और यहाँ पे एक्स वाई हो जाएगा, प्लस में क्या हो जाएगा यहाँ पे minus what five by three था, minus five by three y square, okay, minus minus five by three y square will be equal to zero. इसको तो फर्दर हम लोग क्या करेंगे बच्चों, सिंप्लीफाई करेंगे। फर्दर क्या करेंगे, सिंप्लीफाई। ओके, यहाँ पे देखो थ्री है, इधर भी थ्री है, हम लोग क्या करें पूरे इक्वेशन में थ्री से मल्टीप्लाई कर दो। ओके, पूरे इक्वेशन में थ्री से मल्टीप्लाई कर दो तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे क्या हो जाएगा थ्री एक्स स्क्वायर, ओके, यहाँ पे थ्री थ्री मल्टीप्लाई हो गया कैंसिल हो जाएगा, सो यहाँ पे टू एक्स वाई हो जाएगा, टू एक्स वाई, यहाँ पे थ्री थ्री मल्टीप्लाई कैंसिल हो जाएगा और ए प्लस माइनस क्या हो जाएगा माइनस, ओके, तो यहाँ पे हम लिखेंगे minus five y square will be equal to what zero, will be equal to what zero. ये हमारा क्या मिला, ये हमें basically joint equation of line मिला, जो रिक्वायर्ड लाइन से कि जो क्या थे परपेंडिकुलर थे गिवन लाइन के। ओके, ये जो हमारा लाइन गिवन है, ओके, ये जो लाइन गिवन है इसके परपेंडिकुलर जो लाइंस थे उनका जॉइंट इक्वेशन ऑफ लाइन हमें क्या मिला है, जॉइंट इक्वेशन ऑफ लाइन यहाँ पे हमें मिला है, राइट बच्चों, यहाँ पे हमें क्या मिला है, वो उस लाइन का joint equation of lines. Okay, ठीक है, यहाँ पे देखो ये नेक्स्ट सम जो है अगेन यहाँ पे जुलाई 2016 में, ओके 2016 में थ्री मार्क के लिए पूछा गया है, सेम question है। ओके, और जो मैं अभी सोल्यूशन दिया वो सेम ही होने वाला है, वैसे ही सोल्यूशन है इसका भी। इसमें देखोगे पिछला वाला जो सम है इसमें क्या दिया हुआ है, हमारा जो लाइन्स है which are which are perpendicular, okay, जो लाइन्स है वो क्या है परपेंडिकुलर है टू दिस लाइन. यहाँ पे देखोगे यहाँ पे वैल्यू दिया हुआ है, यहाँ पे ए की जगह फाइव दिया है, टू एच की जगह यहाँ पे टू वैल्यू दिया हुआ है, बी की जगह क्या दिया माइनस थ्री दिया है, बट यहाँ इस question में क्या दिया हुआ है वो जनरल फॉर्म ही दिया हुआ है। तो इसको हम लोग सॉल्व करेंगे तो एक फॉर्मूला बन जाएगा, राइट, एक फॉर्मूला बनेगा। और यहाँ पे देखो पिछले जो सोल्यूशन था इसमें भी वही फॉर्मूला ही बना है, यहाँ तक हमने वही सोल्यूशन किया। तो वो प्रॉब्लम में भी हम लोग क्या करेंगे बच्चों, वाला प्रॉब्लम है उसमें यहाँ तक सेम ही होने वाला है, यहाँ तक क्या होने वाला है सेम ही होने वाला है। और यहाँ पे क्या होगा, सिंस यहाँ पे m1 plus m2, m1 plus m2 will be equal to minus two h upon में b और m1 into m2 will be equal to a upon में b। मतलब यहाँ पे आगे इसको आपको सिंप्लीफाई नहीं करना है, यहाँ पे सिर्फ आपको m1 plus m2 equal to minus two h upon में b लिख के छोड़ देना है, m1 into m2 equal to a upon में b लिख के ऐसे छोड़ देना है, आगे नहीं करना है, बिकॉज यहाँ नेक्स्ट क्वेश्चन जो है उसमें हमें कोई वैल्यू नहीं दिया है टू एच का, बी का और, और ए का, ओके, ठीक है। अभी हम लोग क्या करते हैं, ये वाला जो इक्वेशन है ना, ओके, ये वाला जो इक्वेशन है डायरेक्ट मैं वही इक्वेशन लिखता हूँ, बिकॉज एंड में आपको यही इक्वेशन मिलेगा, राइट। एंड में आपको सिंप्लीफाई करोगे इसमें तो यही इक्वेशन मिलेगा। ये भी क्वेश्चन वैसे ही है, देखो यहाँ पे क्या है, find the joint equation of pair of lines passing through the origin, okay, and perpendicular to the lines represented by this, okay. तो वो जो दो लाइन्स है जिनका हमें रिक्वायर्ड, मतलब जिनका हमें जॉइंट इक्वेशन ऑफ पता करना है, जॉइंट इक्वेशन ऑफ लाइन पता करना है, वो परपेंडिकुलर है दिस लाइन, ओके। तो अगेन पूरा प्रोसेस वही रहेगा, आपको ये लाइन को लेना है, फिर इसका पहले इसका क्या निकालना है, स्लोप्स इसका एज्यूम करना है, एम है वन और एम टू है, उसके अकॉर्डिंग आपको M one plus M two लिखना है। इसमें M one plus M two again अगर ऐसा कुछ दिया रहेगा तो M one plus M two क्या हो जाएगा बच्चों, इसका M one plus M two, मैं यहाँ पे आप इसको प्रॉपर करना, ओके, प्रॉपर सॉल्व करना बुक में। यहाँ पे मैं आपको ऐसे समझ लो आपके लिए होमवर्क है, ओके, आपके लिए होमवर्क है, मैं यहाँ पे शॉर्टकट में आपको बता रहा हूँ कैसे आपको करना है। यहाँ पे देखो जो गिवन दिया हुआ है, राइट, यहाँ पे आपको गिवन क्या दिया हुआ है, हमारा जो नॉर्मल जनरल फॉर्म होता है, ओके, तो जनरल फॉर्म में दिया है तो इसका जो स्लोप रहेगा, ओके, इसका जो स्लोप का जो सम रहेगा that will be nothing but what M one plus M two, okay, will be equal to what minus two h upon में बी, माइनस टू एच अपॉन में बी, और M one into M two, okay, M one into M two will be equal to what a upon में बी, ओके, ए अपॉन में बी, ठीक है। एंड में इसको हम लोग सॉल्व करेंगे, अगेन हमें क्या लेना पड़ेगा, हमें जो m1 और m2 क्या है, ये स्लोप ऑफ दिस लाइन है, ओके, इस लाइन का स्लोप है m1 और m2। जो लाइन्स हमें पता करना है जिनका जिनका हमें जॉइंट इक्वेशन ऑफ लाइन करना है वो क्या है, परपेंडिकुलर, तो उनके लिए स्लोप क्या हो जाएगा, माइनस वन अपॉन में एम वन, दूसरे लाइन के लिए माइनस वन अपॉन में एम टू। फिर उनका हम लोग क्या करेंगे, एक सेपरेट इक्वेशन बनाएंगे जैसे हमने पिछले वीडियो में किया। फिर एंड में उनको मल्टीप्लाई करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, जो आपको मैंने एंड में यहाँ पे लास्ट में बताया था, राइट, ये वाला इक्वेशन हमको मिलेगा, राइट, ये वाला, ठीक है, ये जो इक्वेशन दिख रहा है ना आपको, ये इक्वेशन, इस ये इक्वेशन मिलेगा। अब इसी इक्वेशन को मैं थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर देता हूँ जनरल फॉर्म में। ये जो इक्वेशन है ना, x square plus what M one into M two x y plus M one into M two y square, okay, तो इसी इक्वेशन को हम लोग थोड़ा सिंप्लीफाई कर देते हैं, ठीक है। और आपको वहाँ तक सॉल्व करना रहेगा, इस प्रॉब्लम में पहले वहाँ तक सॉल्व करना है, फिर आगे इसको सॉल्व करना रहेगा, ओके, ठीक है। यहाँ पे क्या है, एक्स स्क्वायर है, एक्स स्क्वायर है प्लस क्या है M one plus M two, M one plus M two, यहाँ पे एक्स वाई, उसके बाद यहाँ पे प्लस लिखा M one into what, M one into M two, यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा, यहाँ पे y square, okay, y square that will be equal to zero, okay, zero हो गया। यहाँ पे देखो बच्चों M one plus M two, M one plus M two और M one into M two का वैल्यू हमें जनरल फॉर्म में पता है क्या होता है। पहले तो यहाँ पे एक्स स्क्वायर लिखा plus M one plus M two क्या होता है, माइनस टू एच अपॉन में बी, minus two h upon में बी, ओके, एक्स वाई हो जाएगा, एक्स वाई हो जाएगा प्लस, प्लस लेगा, उसके बाद यहाँ पे m one into m two क्या दिया हुआ है, ए अपॉन में बी, ए अपॉन में b equal to what, a upon में बी इंटू में क्या हो जाएगा यहाँ पे y square, y square equal to zero, okay, equal to क्या हो जाएगा यहाँ पे जीरो, ठीक है। अभी क्या करते हैं, देखो मैंने आपको क्या बताया, डिनोमिनेटर में कोई भी टर्म होना नहीं चाहिए, तो हम लोग क्या कर सकते हैं, पूरे इक्वेशन में बी से मल्टीप्लाई कर सकते हैं क्या, यस कर सकते हैं, ओके, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग बी से, बी इसके साथ मल्टीप्लाई होगा तो क्या होगा, x square, okay, b x square क्या हो जाएगा, बी एक्स स्क्वायर, यहाँ पे प्लस माइनस क्या हो जाएगा, minus two h x y, minus two h x y, और ये देखो बी बी यहाँ पे मल्टीप्लाई होगा तो कैंसिल हो जाएगा, राइट। यहाँ पे क्या हो जाएगा प्लस, ये देखो बी बी क्या हो जाएगा कैंसिल हो जाएगा, राइट, बी इधर भी मल्टीप्लाई होगा तो यहाँ पे क्या बचेगा a y square, a y square, that will be equal to zero because b into zero क्या होता है, जीरो होता है। ये जो आपको फॉर्म मिला, ओके, ये क्या है, ये हो जाएगा जनरल फॉर्म, ओके, ये क्या हो जाएगा जनरल फॉर्म, ओके। आप डायरेक्टली जो मैंने वहाँ पे बताया ना आपको, वो जो आपको लास्ट में इक्वेशन आया pair of straight line वाला, ओके, तो वो जो है आप पता कर सकते हो यूजिंग दिस फार्मूला। एक फार्मूला बन गया, ओके। ये फार्मूला कहाँ से है, पिछले वीडियो, पिछला जो हमारा सम था उसके थ्रू आप इजीली पता कर सकते हो। तो ये हो गया। ऐसे प्रॉब्लम में आपको ऐसा करना है, आपको इतने छोटे स्टेप में नहीं करना है। पहले मैंने जैसे बताया कि M one M two assume करना है, फिर परपेंडिकुलर बताना है, फिर एक सेपरेट इक्वेशन पता करना है, फिर फाइनली आपको क्या मिलेगा, ये पता ये मिलेगा, ओके। फाइनली आपको क्या मिलेगा बच्चों, ये मिलेगा। इसको आप करना, अगर आपको इसमें कोई भी डाउट रहता है, ओके, इसको कोई भी डाउट रहता है तो कमेंट सेक्शन में बताओ, मैं बताऊंगा, ओके, ठीक है। ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये दोनों इक्वेशन आप याद कर लो, ओके। एक तो ये हो गया जब क्या होगा, लाइंस परपेंडिकुलर रहेंगे, ओके, तो उनके लिए ये हो जाता है। और अगर लाइंस नॉर्मल दिया है उसका जनरल फॉर्म क्या होता है, नॉर्मल लाइंस जो जनरल फॉर्म क्या होता है, ये होता है, ओके, ये उसका क्या है, जनरल फॉर्म में है। और लाइंस जब परपेंडिकुलर रहेंगे उनका जॉइंट इक्वेशन ये हो जाता है। तो ये आपको सीईटी में हेल्प कर सकता है, जब डायरेक्टली आपको बोला जाएगा कि आ, मतलब परपेंडिकुलर है तो आप जॉइंट इक्वेशन पता हो, तो आपको बड़ा सा वो करने की जरूरत नहीं है, राइट। आप डायरेक्टली इस फॉर्मूले में पुट करो। आप क्या करो, इससे क्या करो, ये वाला इक्वेशन जो दिया रहेगा इसमें ए का कुछ और वैल्यू होगा, टू एच का कुछ और वैल्यू होगा, बी का कुछ और वैल्यू होगा, तो वहाँ से वैल्यूज को कैलकुलेट कर लो और डायरेक्टली इसमें पुट कर दो। देखोगे यहाँ पे हमारा क्या हो रहा है, उधर एक्स का कोएफिशिएंट क्या है, यहाँ पे वहाँ पे एक्स का कोएफिशिएंट देखोगे तो ए है, यहाँ पे क्या है, जब परपेंडिकुलर है तो एक्स का कोएफिशिएंट बी बन जा रहा है, राइट। वहाँ पे एक्स वाई का कोएफिशिएंट प्लस टू एच है तो यहाँ पे एक्स वाई का कोएफिशिएंट माइनस टू एच हो जा रहा है, यहाँ पे वहाँ पे वाई का कोएफिशिएंट क्या है, बी है, तो यहाँ पे कोएफिशिएंट ए बन जा रहा है, राइट। तो ऐसे आप ध्यान में रख सकते हो। जब हमारा क्या रहता है, जब परपेंडिकुलर रहता है तो उसके इक्वेशन में ए और बी इंटरचेंज हो जाते हैं और जो माइनस टू एच होता है प्लस हो जाता है, राइट, प्लस टू एच और हो जाता है, ओके। यहाँ पे माइनस प्लस टू एच है तो यहाँ पे माइनस टू एच हो गया है, ओके, ऐसा हो जाता है, ठीक है। तो ऐसे आपको करना है ऐसे प्रॉब्लम्स को, ठीक है। आशा करता हूँ कि आपको इसमें समझा रहेगा, ओके। कोई भी डाउट है तो आप कमेंट्स में बताओ, और इसका जो पीडीएफ नोट्स है वो आपको Dinesh Sir ऐप पे मिल जाएगा, वहाँ से आप रेफर कर सकते हो, okay. Okay, till then keep practicing, keep learning, bye, all the best.